तीसरा प्रश्न है, आकृति में यदि कोण ADE बराबर 120 डिग्री है तो कोण EAB बराबर 30 डिग्री है। हमें ADE कौन सा कोण है? ADE, ये कोण अर्थात ये कोण 120 डिग्री है, तो हमें सत्य या असत्य की जांच करनी है कि EAB ये कोण 30 डिग्री का है अथवा नहीं है। तो हमने क्या किया, बिंदुओं को मिला दिया। हमने AD, DE, DB, EB इन बिंदुओं को मिला दिया। अब हम देखते हैं कि जो कोण ADB है वो 90 डिग्री का होगा, क्योंकि ये अर्धवृत्त में बना कोण है। तो अर्धवृत्त में बना कोण 90 डिग्री का होता है, इसलिए ये कोण जो बना ADB ये कोण 90 डिग्री के बराबर है। कौन से कोण की बात कर रहे हैं हम? कोण ADB, यहां से यहां तक का जो कोण बन रहा है ADB, ये अर्धवृत्त में बना कोण है, तो ये 90 डिग्री के बराबर होगा। और कोण BDE 120 डिग्री का तो ये पूरा कोण है, तो इसका मतलब BDE जो शेष कोण होगा वो 120 डिग्री माइनस 90 डिग्री अर्थात 30 डिग्री के बराबर होगा। तो जो BDE कोण है, ये शेष कोण ये 30 डिग्री के बराबर है, ये हमने प्राप्त कर लिया। अब हम देखते हैं कि BDE और EAB ये दोनों कोण एक ही चापखंड पर चापखंड पर बने कोण हैं। कौन कौन से दो कोण? कोण BDE और कोण EAB, ये दोनों कोण एक ही चापखंड द्वारा चापखंड पर बने कोण हैं, इसलिए कोण BDE बराबर कोण EAB 30 डिग्री के बराबर होगा। अर्थात जो कथन हमें मिला है वो कथन सत्य है कि कोण EAB कोण BDE ये दोनों 30 डिग्री के होंगे। अगला कथन देखते हैं। हमारा अगला कथन क्या है? अगला हमारा कथन है कि आकृति में CAD कोण CED के बराबर है। CAD कौन सा कोण है? CAD ये कोण किस कोण के बराबर होगा? कोण CED, CED है ये कोण, इस कोण के बराबर होगा। अब यहां हम देखते हैं कि दोनों एक ही चापखंड में बनने वाले कोण हैं। किस प्रकार? देखो, जो CD है चाप, उसने एक तो वृत्तखंड पे ये कोण बनाया CAD और एक बनाया CED, तो दोनों कोण स्पष्ट है बराबर होंगे, क्योंकि ए सी, सी डी और ए डी, डी ई और सी ई को मिलाने पर जो सी ए डी है और सी ई डी, ये दोनों कोण एक ही चापखंड में बनने वाले कोण हैं। सी डी जो चाप है उसके द्वारा एक ही वृत्तखंड में कौन-कौन से बने? सी ए डी, एक तो ये कोण बना, दूसरा कोण सी ई डी, ये दोनों कोण एक ही वृत्तखंड में बने, सी ए बी ई इस वृत्तखंड में बने हैं, तो इसलिए दोनों कोण, दोनों कोण बराबर होंगे, अर्थात सी ए डी कोण और सी ई डी कोण दोनों बराबर हैं, अर्थात दिया गया कथन सत्य है, ये हमने जांच लिया।